Hey guys, welcome back to my channel Glam Dazzle. आज मैं आपके साथ अगेन एक makeup tutorial share कर रही हूँ। This is a Marathi makeup tutorial. ये महाराष्ट्रियन मेकअप मैंने क्रिएट की थी अगेन एक चैलेंज के लिए। So yeah without any further ado let's go into the video. Her makeup के पहले एक अच्छी स्किन केयर की बहुत ज़रूरत होती है, तो वो स्किन केयर मैंने ऑफ कैमरा कर ली है। तो नाउ मैं फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से इसको ब्लेंड करूँगी। हाँ, याद रख के ब्यूटी ब्लेंडर को भिगो लेना चाहिए, अच्छे से उसको भिगो के निचोड़ के उसके बाद ही ब्लेंड करें। नेक्स्ट मैं यहाँ पे कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। ये टू इन वन कंसीलर है, स्टिक वाला और लिक्विड दोनों एक साथ है, तो मैंने स्टिक वाला यूज़ की है अपने अंडर आइज़ एरियाज़ को कंटूरिंग करने के लिए। नेक्स्ट मैं अगेन उसी ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से उसको ब्लेंड कर लूँगी। नेक्स्ट मैं अपनी बेस को सेट करने के लिए यहाँ पे लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। एक फ्लफी पाउडर ब्रश की मदद से ये पाउडर मैं अप्लाई कर रही हूँ अपनी अंडर आइज़ पे, पूरे फेस पे। नेक्स्ट मैं वही कंसीलर का लिक्विड वाला पोर्शन अप्लाई कर रही हूँ अपनी आई मेकअप करने के लिए आईलिड पे, एंड ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से उसको ब्लेंड कर रही हूँ। मैं वही एक ही ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ। मेरा जो मेकअप का बेस था वो मैंने कंप्लीट कर ली है। अभी मैं अपनी आईब्रो ड्रॉ करूँगी सबसे पहले। तो मैं यहाँ पे आई शेडो में से एक ब्लैक कलर की शेड लेके अपनी आईब्रो को ड्रॉ कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं आईब्रो ड्रॉ करने के बाद एक स्पूली लूँगी और उसकी मदद से अपनी आईब्रो हेयर को कॉम्ब करूँगी और जो भी एक्सेस प्रोडक्ट मेरे आईब्रो में है उसको अच्छे से ब्लेंड करूँगी। तो मैं यहाँ पे कलरफुल पैलेट यूज़ कर रही हूँ। यहाँ से मैंने ये ब्लू कलर का शेड लेके अपने क्रीज पे अप्लाई करूँगी और उसको धीरे धीरे अच्छे से हल्के हाथों से ब्लेंड करूँगी। एक साथ बहुत सारा प्रोडक्ट हम नहीं लेंगे, हम थोड़े थोड़े करके प्रोडक्ट लेंगे ताकि अच्छे से हम हमारी क्रीज को ब्लेंड कर सकें। एक साथ बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट लेने से हम अच्छे से ब्लेंड नहीं कर पाते हैं, एक्सेस प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा वहाँ पे जमा हो जाते हैं, इसलिए हम थोड़े थोड़े प्रोडक्ट लेंगे और अच्छे से क्रीज को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पे लूज शिमर यूज़ कर रही हूँ। ये काइंड ऑफ गोल्डन शिमर है, तो मेरी साड़ी के साथ एकदम मैच हो जाएगी, इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। आप देखेंगे जब लास्ट में मैं साड़ी पहन के आऊँगी तो। मैं एक फ्लैट ब्रश की मदद से जो भी शिमर अप्लाई की है उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी पार्ट होता है, नहीं तो एंडिंग और स्टार्टिंग पोजीशन दिख जाती है।
नेक्स्ट मैं यहाँ पे एक थिन विंग लाइनर ड्रॉ करूँगी। इसके लिए मैंने मेबलिन का ब्लैक जेल लाइनर यूज़ की है। उसकी मदद से मैं एक थिन जेल लाइनर ड्रॉ करूँगी, एकदम पतला सा, बहुत ना मोटा बहुत पतला भी नहीं। जो भी आई मेकअप करते वक्त फॉल आउट हुई है शिमर की, शेडो की, उसको मैं एक फ्लफी पाउडर ब्रश की मदद से क्लीन करूँगी। नेक्स्ट मैं एक फ्लैट ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से अपनी लोअर लैश लाइन पे वही वाली ब्लू शेड जो मैंने अपनी क्रीज अप्लाई की थी, वही ब्लू शेड को धीरे धीरे स्मच करूँगी लोअर लैश लाइन पे। धीरे धीरे करना है, नहीं तो फॉल आउट हो जाएगी फिर से, इसलिए मैं बहुत धीरे धीरे कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं काजल अप्लाई करूँगी। उसके लिए मैंने काजल पेंसिल ली है और अपने वाटर लाइन पे अप्लाई करूँगी। पूरा वाटर लाइन पे नहीं, half of the water line आपको अप्लाई करनी है। कंटूर करने के लिए अगेन वो कंटूर एंड हाइलाइटर का टू इन वन पैलेट ले रही हूँ और वहाँ से कंटूर शेड लेके अपनी कंटूरिंग कर रही हूँ। चिक्स को कंटूर कर रही हूँ, फॉरहेड को करूँगी। तो चिक्स को कहाँ से कंटूर करते अब देख लो, लिप्स और नोज़ के बीच में कंटूरिंग होती है, हमेशा ये याद रखना। और मैं फॉरहेड को भी कंटूरिंग कर रही हूँ अच्छे से, नोज़ को कंटूरिंग कर रही हूँ। इसमें अगेन ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से उसको ब्लेंड करूँगी। और रिमेंबर दैट कि कंटूर को हमेशा ब्लेंड करते टाइम आपको ऊपर की तरफ ब्लेंड करनी होती है, ताकि जो भी एंडिंग और स्टार्टिंग पोजीशन वो अच्छे से ब्लेंड हो जाए, वो दिखे ना, हार्श ना लगे, वो एकदम सॉफ्ट नेचुरल लगे। इसके लिए आपको हेयर की तरफ उसको ब्लेंड करनी है। मैं कंटूर को थोड़ा सा शार्प दिखाने के लिए एक ब्यूटी ब्लेंडर लूँगी और उसमें थोड़ा सा लूज़ पाउडर लेके अच्छे से एक sharp kind of a shape दूँगी अपनी कंटूर के नीचे और उसको थोड़ा सा सेट होने के लिए रख दूँगी। नेक्स्ट मैं हाईलाइटिंग करूँगी और मेकअप का मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है ये हाईलाइटिंग, क्योंकि आपको एक ग्लो मिलता है आपकी मेकअप को, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं हाइलाइटर लेके अपनी ब्रा बोन को, नोज़ को, चिक को, चिन को, अपर लिप को बहुत अच्छे से हाईलाइट करूँगी, आप देख सकते हो। मैंने कंटूर को थोड़ा सा सेट होने के लिए और शार्प दिखाने के लिए रखा था, तो उसमें जो भी एक्सेस पाउडर लगी हुई है उसको एक फ्लफी पाउडर ब्रश की मदद से मैं क्लीन कर लूँगी अपनी फेस से। लुक पे मैं दो एल एटीन का मैट लिपस्टिक को मिक्स करके अप्लाई करने वाली हूँ in the shade P twenty nine and P twenty three.
मैं यहाँ पे बिफोर अप्लाइंग द लिपस्टिक मैं पहले मेकअप को सेट करना चाहती हूँ, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे मास्क का एलोवेरा मेकअप फिक्सर यूज़ किया है। आई कांट एक्सप्लेन यू कितना अच्छा है इसका स्मेल गाइज, अमेजिंग। और इसका फाइनल फिनिश लुक आप देख सकते हो। मैं यहाँ पे बन पे फ्लावर लगा रही हूँ। मेरा ज्वेलरी वाला क्लिप भी था बट वो अचानक डिलीट हो गया। ज्वेलरी क्लिप डिलीट होने की वजह से मैं ऐड ना कर पाई। तो this is my final finish look after wearing the jewellery and all. आप देख सकते हो आई मेकअप बहुत ज़्यादा मैच हो गई है मेरी आउटफिट के साथ। सो या अगर आपको पसंद आई है तो don't forget to like, share, subscribe to my channel. I will see in my next video. Till then bye bye, take care.